वाले हैं क्लास एट इतिहास चैप्टर है सिक्स, अंग्रेजी शासन के खिलाफ संघर्ष, अठारह का विद्रोह। इस अध्याय के सारे question answer को इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आप लोग का यहाँ पर क्वेश्चन है, सही विकल्प को चुने। अठारह का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ था? तो अठारह का विद्रोह हुआ जो था वह मेरठ से आरंभ हुआ था। दूसरा क्वेश्चन है, मंगल पांडे किस छावनी के युवा सिपाही थे? तो मेरठ, गौर नंबर आप लोग का राइट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, झांसी में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो झांसी में विद्रोह का नेतृत्व लक्ष्मीबाई ने की, तो गौर नंबर राइट हो जाएगा। आगे है, कुंवर सिंह कहाँ के जमींदार थे? तो कुंवर सिंह जगदीशपुर के जमींदार थे। आगे पाँच में है, बहावी आंदोलन का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो बहावी आंदोलन का नेतृत्व बिहार में विलायत अली ने किए, ख नंबर राइट हो जाएगा। आगे आप लोग का है, मिलान करना है आप लोग को, जगदीशपुर, जगदीशपुर को आप लोग को मिला लेना है कुंवर सिंह में, कानपुर को नाना साहब में, दिल्ली को बहादुर शाह जफर में, लखनऊ को बेगम हजरत महल, मांझा प्रवास को विष्णु भट्ट गौड़ से। इस प्रकार आप लोग मिला लीजिएगा। आगे है आप लोग का आइए विचार करें में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आप लोग का, जमींदार अंग्रेजी शासन का विद्रोह क्यों कर रहे थे? उत्तर देखते हैं। आंसर में लिखिएगा आप लोग, कई जमींदारों की जमींदारी अंग्रेजी शासन की वजह से छिन गई थी। उन्हें उम्मीद थी कि अंग्रेजी ने भारत से जाने पर उनकी खोई हुई जमीन जमीन जो था वह वापस मिल जाएगी, इसलिए वे सभी अंग्रेजी शासन का विरोध कर रहे थे। वो सभी जमींदार को लग रहा था कि जब अंग्रेज जो है हमारे देश से चले जाएगा, चला जाएगा तो हमारी जो ज़मीन है वह हमें फिर से मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर टू है आप लोग का, सैनिकों में असंतोष के क्या कारण थी? तो उत्तर लिखिएगा, अंग्रेजी सेना में काम करने वाले भारतीय सैनिक खुश नहीं थे। उन्हें ब्रिटिश सिपाहियों की शंकराचार्य बहुत कम वेतन देते थे। जो ब्रिटिश सिपाही की शंकराचार्य होते थे वह भारतीय सैनिक को बहुत कम वेतन देते थे, चाहे वह अच्छे काम करे।
जो अच्छे भी काम करते थे भारतीय सैनिक, उनको हवलदार या फिर सूबेदार से ऊँचा पद नहीं दिया जाता था और हवलदार और सूबेदार का जो पद था वह सबसे छोटा पद था, ठीक है, बहुत ज़्यादा छोटा पद था। सेना के सभी पोस्ट कॉपीराइट के लिए सुरक्षित थे। सेना के लिए दी गई सूचनाओं से भी वे खफा थे। नई शर्तों के अनुसार भारतीय सैनिकों को दूसरे देशों के साथ होने वाले युद्धों के लिए समुद्र पार भी जाना होगा, ऐसा प्रावधान किया गया। यह कानून अठारह सौ छप्पन में बना था। अठारह सौ छप्पन में कैसा कानून बना था कि भारतीय सैनिकों को दूसरे देशों के साथ होने वाले युद्धों के लिए में भी जाना पड़ेगा समुद्र पार करके, ठीक है। आगे हिंदू धर्म में उस समय समुद्र पार कर जाना पाप माना जाता था। यहाँ तक आप लोग लिख लीजिएगा। आगे हम लोग देखते हैं तीन नंबर क्वेश्चन है आप लोग का, बहादुर शाह जफर के समर्थन से क्या प्रभाव पड़ा? आंसर लिखेंगे, बहादुर शाह जफर के समर्थन से लोगों का मनोबल बढ़ा। अब मुगल सल्तनत का शासन भी सांकेतिक रूप से उनके साथ था। बहादुर शाह जफर के समर्थन से विद्रोही की ज्वाला और भड़क उठी, ठीक है। चार नंबर क्वेश्चन है, विद्रोही में अंग्रेज क्यों सफल रहे? लिखेंगे, विद्रोहियों के पास तलवार थी और पारंपरिक हथियार हथियार, जबकि अंग्रेजों के पास जो था वह बंदूक था। भला बंदूक के सामने तलवार का क्या औकात, बंदूक की फौजों को जीतना ही था। फिर अंग्रेज जो थे वह इंग्लैंड के सारे फौज को भी मंगा लिए थे, जो बंदूक और आधुनिक तोपों से कम थी। इस कारण अंग्रेज विद्रोह को सबक में सफल रहे, ठीक है। पाँच नंबर क्वेश्चन है आप लोग का, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कुंवर सिंह का क्या योगदान रहा? उत्तर लिखेंगे, बाबू कुंवर सिंह ने बिहार और उत्तर प्रदेश में विद्रोह की ज्वाला को भड़का दिया। अंग्रेजों ने उन्हें जब जगदीशपुर की जमींदार ली थी, वे अवशेषों को का साथ लेकर अपनी जमींदारी वापस पा ली। इस प्रकार अन्य वैसे जमींदार और शासकों के लिए प्रेरणा स्रोत बने। आज के ब्रिटिश अंग्रेजों ने ले ली थी। फिर अन्य नवाब व जमींदार थी अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ विद्रोह में शामिल हो गए। इस प्रकार आप लोग को आंसर लिख लेना है। आगे आप लोग का छः नंबर क्वेश्चन है, यहाँ आप लोग का है, बुरे उद्देश्यों को अपने शब्दों में व्यक्त करें। लिखेंगे आंसर में, विद्रोही चाहते थे कि भारत से अंग्रेज शासन का अंत हो जाए, ब्रिटिश मुक्त भारत उनका देश उनका उद्देश्य था। साथ ही वे चाहते थे अंग्रेजों की बदनीतियों का अंत हो जाए, मुगल सल्तनत के दौर की शांति भारत में लौट आए। उन्होंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया था कि जमींदारी का को उनका कंधा दिया, जागीर दिया जाएगा। सभी वस्तुओं का व्यापार की स्वतंत्रता होगी। भारतीयों को सरकार सरकारी सेवा में ऊंचा पद मिलेगा। पंडितों और मौलवियों के धर्मों की भी रक्षा में क्षति नहीं होगी, ठीक है। बुनकरों एवं शिल्पकारों को भी सहकारी सहायता की गारंटी दी गई। मतलब जो जो काम में करेंगे, ठीक है, जो जो काम में थे उन्हें वो काम दिया गया। आगे है आप लोग का सात नंबर क्वेश्चन, विद्रोह के बाद अंग्रेजी शासन के स्वरूप में क्या परिवर्तन आया? लिखेंगे उत्तर, विद्रोह के बाद अठारह में ब्रिटिश संसद ने, ने कानून पारित करते हुए भारत से ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को समाप्त कर सीधे ब्रिटेन की सरकार के शासन को स्थापित किया। भारत के सभी शासकों को गारंटी दी गई कि भविष्य में उन्हें राज्य को उन्हें नहीं हटाया जाएगा। सैनिकों में बदलाव करते हुए यूरोपीय सैनिकों की संख्या बढ़ी, उनका अनुपात टू दो अनुपात पाँच हो गया, यानी हर पाँच भारतीय सैनिकों पर दो गोरे सिपाहियों को लगाया गया। अवध, बिहार, मध्य भारत और दक्षिण भारत से सिपाहियों की भर्ती करने की जगह गोरखा, सिख और पठान अधिक संख्या में भर्ती किया गया। ठीक है, इस प्रकार आप लोग को सारा आंसर लिख लेना है। इसी में आगे लिखिएगा, इन तीनों जीवों ने विद्रोह को लड़ में कंपनी को काफी सहयोग दिया था। उन्होंने यह भी तय किया कि भारतीय धार्मिक और सामाजिक जीवन के साथ छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। तो इस प्रकार हमने सारे question answer को इस वीडियो में हल कर लिए हैं चैप्टर सिक्स के। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा।